सभी को नमस्कार आज के इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है आज हम सेकेंड येर कम्टूटर साइन्स का सब्जेक्ट CS206 डेटा कम्यूनिकेशन के पहले चेप्टर के अगले भाग में Topic 1.4 Topology इसको discuss करेंगे जिसके बारे में हम पूरुच के lecture में भी पढ़ चुके हैं कि Topology क्या होती है और कितनी तरह के होती है हमने 5 तरह की Topology जो Basic Topology होती है उनके बारे में पढ़ लिया था आज हम आगे Hybrid Topology और जो Basic Topology है उनका comparison करेंगे तो hybrid topology जब हमने types पड़ी थी तब आपको ध्यान होगा कि मैंने आपको बताया था कि जो topology है वह basic topology जो होती है प्रकार जो होते हैं वह 5 प्रकार होते हैं बस star, ring, tree और match topology ये 5 basic topology होती हैं और इन 5 topologies में से किनी 2 का या 2 से अधिक topology का combination अगर हम use करते हैं network बनाने के लिए तो वह hybrid topology कहलाती है a hybrid topology having combination of any two or more basic topologies is called hybrid topology याने के एक ऐसी topology जिसमें 2 या 2 से अधिक basic topologies का combination हो उसे हम hybrid topology कहते हैं hybrid का मतलब होता है संकर, संकर मतलब कि किसी combination से जिसे बनाया जाए तो यहाँ पर हम topology की बात कर रहे हैं तो जो basic 5 तरह की topology होती हैं उनमें से किनी 2 या 2 से अधिक का combination जब हम use करेंगे तो उसे हम hybrid topology कहते हैं और example जैसे मान लें कि एक हमारे पास ring topology है और एक हमारे पास star topology है आप ऐसे मान सकते हैं कि आपके पास दो lab है अलग-अलग, दो room है या दो building है जिन में दो network हमने setup किया हुआ है, एक में ring topology से हमने बनाया है और दूसरे में star topology से बनाया है तो दो अलग-अलग topologies हैं यदि हम उनको आपस में जोड देते हैं जैसा कि यहां पर हमें दिख रहा है कि यह हमने दोनों को आपस में जोड दिया तो यह पूरा का पूरा एक नया network बन गया पहले यह एक network था जिसमें ring topology यूज हुई थी और यह दूसरा network था जिसमें star topology यूज हुई थी फिर जब हमने इन दोनों को आपस में जोड दिया है तो इस तरह से यह जो एक network बना इसके लिए जो यह topology काम आई यह एक हिस्सा इसका ring topology है और दूसरा हिस्सा इसका star topology में है तो यह है जो नया network जो बनेगा इससे जो topology बन कर आएगी उसको क्योंकि व और आपकी lab है या building है जिसके अंदर आपने tree topology से setup किया हुआ है network को तो उस case में अगर उसको भी हम जोड देते हैं तो यह भी एक उधारन है किसका hybrid topology का तो इस प्रकार दो या दो से अधिक basic topology के combination को हम hybrid topology कहते हैं तो इस प्रकार से जितनी हमने अभी तक topology पड़ी उसक कर देता हूं थोड़ा सा कि 5 प्रकार होते हैं bus, tree, star, ring और mesh यह 5 basic topology होती है और एक इनके combination से बनती है वह छटी होती है हमारी hybrid topology अगर exam में प्रशन आपको topology के बारे में पूछा जाता है उसके प्रकारों के बारे में पूछा जाता है तो आपको यही लिखना है कि 5 basic topology हो और एक उनके combination से बनने वाली hybrid topology होती है अब हम देखेंगे कि इन topologies का comparison अब तक हमने सारी जो topology पढ़ी है basic topology पांच उन पांचों का comparison करेंगे हम जिसमें हम देखेंगे कि किस में किस चीज के लिए अच्छी है और किस चीज में किस के लिए कौन सी topology अच्छी नहीं है य उसमें उसकी disadvantage या advantage क्या है तो यहां पर है comparison among different network topologies based on some properties ये तो properties हैं जिस पर base हम comparison करेंगे इन सभी topologies का सबसे पहले हम लेते हैं connection यानि कि प्रॉपर्टी कौन सी लेंगे हम कि connection किस तरह का होता है इसके लिए हम आपको suggest करूँगा कि इस comparison को आप पढ़ने से पहले आप अपने पास जो भी आपकी notebook है या kagas pen पर आप सारी topologies के diagram अपने पास रख लें क्यूंकि उन diagrams को देखकर आपको easily समझ में आ जाएगा ये जो हम comparison करने वलने हैं इसलिए मैं आपको यह advice करूँगा कि आप आगे का comparison पढ़ने से पहले एक जगा पर सारे जो diagram हैं उनको बना लें सभी पांचों topologies के ताकि उनका comparison करने में और उसे समझने में आपको आसानी रहेगी तो सबसे पहले हम बात करते हैं connection की connection मतलब कि उनके बीच में जो node है network की उनके बीच में connection कैसे होगा तो आप याद करें bus topology में हमारा multipoint link होता है bus topology याद कीजिए इस तरह से ये diagram था bus topology का कि एक ही उस पर link पर सभी ने share किया हुआ था तो कौन सा हुआ ये multipoint हुआ दूसरी topology है हमारी star तो star में अगर आप याद करें कि point to point link था एक central hub होता है जिस पर की बाकी के सारे node connected रहते हैं तो इसमें कौन सा था point to point link to central hub ये इस तरह से फिर थी ring topology तो ring topology में भी क्या था हमारा आप याद करें कि point to point link था कि जो भी neighboring node है उसके साथ वे point to point link द्वारा जूड़ी हुई है ये मैं diagram बनाने के कोशिश कर रहा हूँ और जगा की थोड़ी सी यहाँ पर कमी है हमारे पास लिखने के लिए इसलिए मैं ये छोटे comparison के लिए पूरा बना के उसको समझ सकते हैं diagram के द्वारा भी अब यहाँ पर देखें ring topology में point to point link to its neighbor यानि के हर एक जो node है वो अपने neighboring node के साथ point to point link से जुड़ी हुई है फिर हम बात करते हैं tree topology की जिन पर की हमारे node connect रहते हैं इस तरह से था आप diagram देख लें जो हमने previous lectures में discuss किया है तो यहाँ पर क्या होगा point to point link to a hub यानि के यहाँ तो यह point to point link है जिस hub से यह connected है which in turn links with other hubs और switch कई सारे hub थे इसके अंदर हमारे पास primary और secondary hub थे active और passive hub कहते हैं जिनको हम तो वो hub क्या थे आपस में जुड़े हुए थे तो वो किस से जुड़े हुए है जो node है हमारी वो node hub के साथ point to point link से जुड़ी हुई है और वो जो hub है secondary hub जो है वो primary hub से जुड़े mass topology में point to point था आपको ध्यान होगा कि जितनी भी node होती है हमारी mass topology में हुए सभी dedicated link से आपस में जुड़ी हुई रहती है जो ring topology थी उसका ही extended roof होता है mass topology तो यहाँ पर भी कहा है सभी आपस में जुड़ी हुए किस से point to point link से point to point link to each and every device in the network जितने भी है सभी आपस में point to point link से जुड़े हुए next property हम discuss करते है physical link यानि कि total link कितने चाहिए होंगे किसके लिए for n nodes यानि कि node की संख्या n है तो उसके लिए कितने हमको link की आवशक्ता होगी तो बस topology में क्योंकि multipoint है तो एक ही link की आवशक्ता है यह main link होगा एक ही link से सबका काम हो जाएगा star topology में जितने node होंगे उतने ही link होंगे कि जितने भी हैं उतने सब आपस में जुड़े हुए हो इसी तरह से ring topology में क्या होगा n होंगे यानि कि जितने node हैं उतनी ही हमको link की या lines की आवशक्ता होगी जैसे आप गिन सकते हो यहां पर यह चार है तो इसके लिए चार ही link की हमें आवशक्ता है tree topology में हमने का cannot be determined क्यों नहीं हम determine कर सकते क्योंकि कितने भी branches किसी भी link पर हो सकती है जैसे इस एक line पर अगर मुझे 10 node जोडनी है तो हो सकता है मैं इसकी दो ही branches बनाऊं और उस पर जोड़ दूँ या मेरी availability है या suitability है या जरूरत ऐसी है मेरी कि मुझे जादा link लगाने पड़े तो यह configure करने वाले पर निर्वर करता है इसलिए इसमें लिखा है cannot be determined हम पता नहीं लगा सकते और match topology में है n into n minus 1 by 2 यह हमने देखा था जब match topology पड़ी थी कि जितनी भी node होती है उसके लिए link की आवशकता होती है n into n minus 1 जैसे यहाँ पर 4 है तो यहाँ 4 रखेंगे तो 4 गुना 3 divided by 2 तो 4 गुना 3 बारा बटे 2 छे आगी है यहाँ पर तो यहाँ आप गिन सकते हो 1,2,3,4,5 और 1,6 तो 6 link की आवशकता होगी match topology में फिर इसके बाद हम बात करें input output ports required for n nodes n node के लिए कितने input output port की आवशकता होगी कितने port की hardware port जो होते हैं उनकी आवशकता होगी तो बस topology में एक ही required होगा हमको जो यहाँ पर यह connected है और एक जो device connected होगा वहाँ से यहनि कि यह वाला port इससे direct connect हो जाएगा तो device में हमें एक ही port की आवशकता होती है परते एक device में star में भी एक ही port की आवशकता होगी क्योंकि यह point to point link से जुड़ा होगा है तो यह direct यहाँ से यहाँ जुड़ा होगा है तो इस device को केवल एक ही link port चाहिए जो कि इसको central app से जोड सके ring topology में क्योंकि हर एक node हमारी दो neighboring node से जुड़ी होई है तो इसको connect करने के लिए हमें कितने link दो link इसमें लगाने पड़ रहे हैं तो दो लिंक को जोडने के लिए port कितने चाहिए होगे दो port की हमें आवश्रक्ता होगी tree topology में एक ही होगी क्योंकि हर एक device किसी एक जगा पर ही किसी branch से जो हमारा tree है उसकी branch से जुड़ा हुआ होगा इसी प्रकार match topology में n-1 by each device हर एक जो device है उसमें n-1 है क्यों क्योंकि वो सभी से जुड़ा हुआ है खुद के अलावा बाकी सबसे भी जुड़ा हुआ है तो खुद को मिला कर क्योंकि n हो रहा है तो बाकियों से जुड़ने के लिए कितने चाहिए हैं खुद को छोड़ दें तो n-1 input output ports की आवश्रक्ता होती है यह हमने previous lecture में भी पढ़ा थे फिर उसके बाद हम बात करते है cost की यानि कि इसको बनाने में और maintain करके रखने में कितनी cost की आवश्रक्ता होगी तो बस topology की सबसे low तो नहीं आपस में compare करें तो इनके मुकाबले इसकी जो cost है वैस low होती है क्यों क्योंकि इसमें केवल एक ही link है एक ही line है तो cable जो चाहिए हमें वो limited ही है एक cable से हमारा काम हो जाता है star topology में medium है पर बस से तो जादा है क्यों क्योंकि इसमें number of line जो है वो बढ़ जाएंगी तो जो cable required होगी इनको connect करने के लिए उसकी मात्रा बढ़ जाएगी तो obviously उसकी cost भी साथी साथ बढ़ जाएगी इसी तरह से ring topology में भी low है क्यों low है क्योंकि ring topology में आसानी से इनको connect किया जा सकता है ज्यादा किसी चीज की आवश्कता नहीं है कि कोई central hub जैसे इन दोनों का comparison करें star और ring का तो इसकी low क्यों है ring की क्योंकि इसमें कोई भी central hub extra नहीं चाहिए जबकि यहाँ पर हमको start topology में एक hub जो होता है वो extra required होता है यह hub जो होता है यह capable device होना चा या जो हमारा traffic control है उसको कर सके इसलिए इसकी cost इसके comparison में बढ़ जाती है थोड़ी इसी तरह से tree topology की medium है क्यों medium है क्योंकि इसमें भी number of branches बढ़ेंगी तो जो secondary hub है हमें उनकी आवश्कता होगी जो cable है इन hub से जोडने के लिए चाहिए होगी हमें तो इसकी cost भी क्या होगी इसके मुकाबले बढ़ जाएगी और match topology की high है क्योंकि match topology में number of जो link है और number of port जो है वह हमारे बहुत ही जादा होते हैं क्योंकि हर एक node सबसे connected होती है तो इसकी cost सबसे जादा होती है इसलिए इसको हम use भी कम ही करते हैं कम जगा पर ही use करते है नेक्स्ट है reliability reliability के मतलब विश्वस्नियता यानि के कोई भी चीज जो काम करने के लिए हम उसको बना रहे हैं उस काम को करने में कितनी सक्षम है कितना हम वरोसा कर सकते हैं उस पर तो bus topology यहां topology की हम बात करने तो यहां reliability का मतलब है कि जो हमारा data है वो एक जगा से दूसरी जगा पहुँचने के लिए कितना reliable है कि पहुँची जाएगा या नहीं पहुँचेगा या medium है या क्या है सबसे बहले बात करते है bus topology, bus topology की reliability low है क्यों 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 कि सब काम इस एक main link पर ही निर्भर करता है जैसा हमने इसमें पढ़ा भी था यह link में अगर कोई गड़बर होगी तो अमारा जो data है वो नहीं पहुचेगा क्योंकि network अमारा पूरा ही बंद हो जाएगा तो इसकी reliability इस वज़े से क्या है, low है data की, start apology की medium है, low क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें अगर कोई एक link खराब होता है, तो केवल उससे जुड़ी हुई जो node है, सपोज ये वाला link खराब हो जाता है, इससे जुड़ी हुई जो node है, केवल वह ही अपना काम नहीं कर पाएगी, बाकी सारी अपना काम as it is करती रहेंगे, इसलिए इसकी reliability जो है, वह है, medium है, इसी तरह से ring की भी medium है, क्यों, कि माल लीजे कोई ये वाला link या node ये वाला कोई एक खराब हो जाता है, तो बाकी जो है, वह है, अपना काम कर सकती है, सिरफ इस node से सम्मंदित या इस link से जो कार्य है, वह कार्य बाधित हो जाएगा, इसलिए इसकी reliability भी medium है, दूसरा जब हमने ring topology पड़ी थी, तो हमने इसका alternative ढूंडा था, देखा था हमने इसका, कि अगर double ring वाली जो configuration था, वो हम यूज़ करें, जिसमें inner और outer दो ring यूज़ करें, तो इसकी reliability और बढ़ जात है, इसलिए इसकी total overall reliability जो है, वह है, medium है, tree topology की high है, क्यों, क्योंकि इसमें अगर कोई node खराब होता है, या कुछ भी एक link खराब होता है, तो उस hub से related, जो secondary hub है, उस secondary hub से related ही काम बाधित होगा, बाकि कोई भी काम बाधित नहीं होगा, बाकि सारा का सारा चलता रहेगा, इ nice topology की तो सबसे ज़्यादा होती है, reliability सबसे high है, क्यों, क्योंकि ये किसी एक node के या एक link के खराब होने से केवल उससे संबंदित कार्य ही बाधित होगा, और even जैसे मैंने कल भी आपको पिछले lecture में बताया था, कि अगर मानलो ये वाली खराब हो जाती है, इसको data भेजना तो इसके पास अभी एक दो option और हैं, फिर भी इन में से एक और खराब हो जाती है, तो भी इसके पास एक option अभी भी और है, इस वजह से इसकी जो reliability है, वह सबसे जादा होती है, सबसे highest topology की होती है, क्योंकि इसके पास option जादा available है, क्योंकि इसके पास जो link है, lines है, जो next property है हमारी on cable failure fault isolation यानि कि cable के fail होने पर या खराब होने पर fault को हम कैसे isolate कर सकते हैं यानि कि कोई एक cable अगर खराब हो जाती है पूरे network में तो जो उसकी वज़े से fault आ रहा है वह दूसरों पर क्या प्रभाव डाल रहा है उसको हम हम अकेले को छोड़ सकते हैं या पूरे का पूरे system को उसमें बादित करेगा ये comparison हम करेंगे यानि कि cable के fail होने पर fault isolation किस प्रकार होता है तो bus topology में क्योंकि cable एक ही है तो वो cable अगर खराब हो जाती है तो break down the system यानि कि पूरा का पूरा जो system है हमारा वो break down हो जाएगा यानि पूरा network की हमारा ठप हो जाता है bus topology में start topology में only the attached node goes down जो उस link से जुड़ी हुई node है केवल वह बंद होगी बाकी का network जो है हमारा वह चलता ही रहेगा उसमें कोई भी समस्या नहीं आएगी यह हम देख भी चुके हैं कि यह node खराब होगी तो सिर्फ यह link खराब होगी cable तो सिर्फ यह cable से जुड़ा हुआ जो node है वही बाधित होगा ring topology में break down the system अब ring topology में एक इसके break हो जाने पर यह ring तूट जाएगी हमारी तो अगर हम पूरे network की बात करें चाहें तो यह वाली जो हमारी है यह काम कर सकती है और जो network है वो हमारा break हो जाएगा उसके लिए हमारे पास इसमें उपाय भी थे जो हमने पड़े थे कि inner और outer door ring यूज़ कर सकते हैं पर simple जो ring है उसमें जो हमारा system है वो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा breakdown हो जाएगा बंद हो जाएगा क्यों क्योंकि बाकी nodes तक भी नहीं पहुच पाएंगे tree topology में only faulty cable branch node goes down मान लो इस वाली में आया cable में तो इससे जो जुड़ी हुई हमारी node है cable वह ही down होंगी वह ही ऐसी होंगी जो कि अपना कारे नहीं कर पाएंगी बाकी जितनी भी है वैसा अपना कारे करती रहेंगे और match topology में only faulty cable path goes down कि ये वाला अगर चला जाता है किसी वज़े से तो जो भी इसको use कर रहा था cable को node का path जैसे यह यहां से यहां use कर रहा था यह मानलो यह वाली node इस तरह से इस तरह से data भेज रही थी तो जो वो path है जिसमें यह node link काम में आ रहा था या cable का हम आ रही थी cable और cable वह path ही हमारा क्या होगा बंद होगा बाकी जो network है हमारा वह है चलता रहेगा next property है हमारी to add or delete a device एक device को add करना या कोई लगा हुआ device है उसको delete करना system में कितना आसान या मुश्किल है वह comparison करेंगे हम तो सबसे पहले हम देखते है bus topology तो bus topology में difficult है क्यों क्योंकि एक ही link है जिस पे सब जुड़े हुए है तो नया node लगाने के लिए या कोई existing node हटाने के लिए दोनों ही case में हमें पूरे network को एक बार बंद करना पड़ेगा और फिर से उसे restart करना पड़ेगा, reconfigure करना पड़ेगा चलते में हम नहीं कर सकते हैं, reconfigure करना हमारे लिए ज़रूरी होगा इसलिए bus topology में नया node add करना या existing node को delete करना difficult है start topology, start topology में आसान है easy क्यों है क्योंकि हमें कोई node अटाना है तो केवल और केवल उसका connection जो central hub है उससे अटा देंगे हम तो वह delete हो जाएगा node महां से और अगर कोई नया node जोडना है तो केवल हमें उसको जो central hub है उससे उसका connection करना है simple है इसलिए अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आपको भी बताया भी था जब हमने start topology पड़ी थी कि start topology जो हमारे normal simple network होते है उनमें सबसे ज़्यादा काम में आने वाली topology है आप जब भी आपकी lab है वहाँ पर आप देखें network बना हुआ होगा अगर तो वह network generally labs में start topology ही use की जाती है कि एक center switch रख दिया जाता है और उस switch के साथ बाकी सारे जितने भी node या computer हैं वह सारे connect कर दिये जाते हैं तो नया node जोडना और existing हटाना start topology में आसान रहता है इसी परकार ring topology में भी आसान है क्योंकि हमें cable और cable दो connection ही बनाने हैं और हटाने हैं यहां से बीच में जोडना है तो यहां पर एक node लीजे और इसको दोनों से connect कर दीजे हटाना है तो इस node को यहां से दोनों के link हटा दीजे सीधा सीधा tree topology में difficult है क्योंकि इसमें complex होते हैं बहुत सारी branches होती हैं बहुत सारी node होती है तो जिस एक single link पर यह जुड़ी होती है उस पूरे link को जो secondary hub है उसे हमें बंद करना पड़ेगा और उसके बाद reconfigure उसको करना पड़ेगा इसलिए इसमें थोड़ा सा इससे difficult है और mesh में भी difficult है क्यों क्योंकि एक node अगर मालनों यहां से मुझे जोड़नी है इसमें तो मुझे इसमें चार link लगाने पड़ेगे चारों node में क्योंकि existing चारों से मुझे जोड़ना है या कोई लगी हुई है उसको अटाना है तो उसके सभी जितने connection थे सारे connection हमें अटाने पड़ेगे तो इसको भी reconfigure हमें करना पड़ेगा जो की difficult होता है last है reconfiguration यह अभी हमने जो discuss किया उसमें आई गया है तो bus topology में reconfigure करने का मतलब होता है कि दुबारा से उसको कोई changes करने हैं तो वो changes करने में कितनी हमें आसानी रहेगी या मुश्किल रहेगी तो bus topology requires redesigning of backbone यानि के जो पूरा का पूरा हमारा network है पूरी की पूरी जो line है उस पूरी line को ही हमें क्या करना पड़ेगा redesign करना पड़ेगा start topology में very easy simple जो switch है या central hub है उससे connection हटाने और लगाने है वह उसको चलते भी इस्तिती में भी हम कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि उसको हम बंद भी करें इसलिए इसमें very easy है यह फिर से यही एक जो main कारण है कि हम इसको use करते हैं जो अभी मैंने आपको बताया था start topology को हम सरवादी की use करते हैं उसको कारण यही है फिर है ring topology इसमें difficult है क्यों क्योंकि यह connection सारे बनाने हटाने पड़ेंगे यह 3-4 connection जितने भी हैं उसमें neighboring nodes से वो करने पड़ेंगे जो node हैं उन nodes को हमें बंद करना पड़ेगा फिर restart करना पड़ेगा उन systems को यह devices को इसलिए इसमें difficult है reconfiguration tree topology में comparatively easy है ठीक है आप लोग एक बात का ध्यान रखें easy का मतलब यहाँ पर यह नहीं है कि बिलकुल easy है बहुत ही आसानी से हो जाएगा यह comparison है कि जो दूसरी topology है उनके मुकाबले यहाँ पर क्या है तो tree topology में ring के मुकाबले आसान है क्यों क्यों क्योंकि इसमें एक जो hub है सिरफ उस hub से संबंदित ही connection हमें दुबारा से design करने पड़ेंगे उसको ही restart करना पड़ेगा सारे network को नहीं करना पड़ेगा और mesh topology में फिर से difficult है क्यों difficult है क्योंकि इसमें number of lines जादा होती है अगर थोड़ा भी बड़ा network है अगर चोटा है तो फिर भी आसान हो सकता है पर इन जनरल हम दो तीन computer का तो network बनाते नहीं है जनरली 20, 25, 30, 50 या उससे जादा ही होते हैं तो उनके connection करने के लिए wiring और वो सारी चीज़ें बहुत जादा required होती है और जिस भी system से हम connect कर रहे हैं उसको तो restart हमें करना ही पड़ता है आजकल फिर भी technology ऐसी आगी है जो hotspot होती है यानि कि चलते हुए में ही आप उसको लगा जा सकते हैं simple theory का question आ सकता है कि कौन सी topology किस प्रकार से कारे करती है या simple पूचा जा सकता है कि star topology को explain करो या topology क्या होती है कितने प्रकार की होती है और उनमें से किसी भी प्रकार या सभी प्रकारों का आपको word and explain करने के लिए कहा जा सकता है या किनी 2, 3, 4 या 5 ही topology का comparison आ आता है तो आप यह comparison table बनाए और अगर theoretical वैसे question आता है तो आप उसके लिए जो अभी तक हमने previous lectures में पढ़ा है उसके आधार पर आप उसका जवाब दे सकते हैं तो यह हमारा topology जो 1.4 topic था पहले chapter का यह आज यहां पर समाप्त हो रहा है इससे संबंदित हमने सभी किसी topic से संबंदित आपकी कोई query हो तो आप मुझे मेरी email id sunil13982 at gmail.com पर संपर्क कर सकते हैं mail कर सकते हैं आज के lecture के लिए हम इतना ही करेंगे और अगले lecture में हम अगला जो topic है उसको start करेंगे तब तक मैं आपसे यह उम्मीद करता हूं कि आप इतने तक के जितने भी है previous lectures उनको अच्छे से पढ़ने में क्योंकि यह सारे के सारे आगे जो हमारा यह विशह है इससे संबंदित जो पढ़ने वाले हैं उसमें सबने यह बार-बार काम में आएगा तो आज के lecture के लिए इतना ही धन्यवाद